प्रश्राव जास्ती होता है, तोथा रोज है, रच्ट प्रश्राव बिल्कुल नहीं होता है, कभी कभी ऐसा होता है कि मासिख पाड़ी दो तीन दिन होना से एक दिन होता है, कभी ऐसा भी होता है, कि वो पनिरे दिन में ही फिर से आजाता है, कई बार ऐसा होता है, दो महिने तक नहीं आता है, तो ये सम मासिख पाड़ी के धिक्ति भी प्राहत है, इसकी हमारे स्वेंपा यहां पाइब बहुत अच्छी आउशद है यह सुन्पा घर के बाहर आउशद है अशोग के आन का चत्ली अशोग का जार देखा अशोग यह अशोग में यह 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 होते एक सोचीला होता है लगमा वो नई अरुछ ऐसे फोरा होता है गोल जैसे यह है कि यह वाला ज्यादा अ्छार इसका क्या करना है下去 i can tap 25 तोड़ना पौकिर उसका चट्नी बनाना चट्ली चट्नी बनाके एक इलास पानी में उबारूना, गरम करना गरम करके उसको ठंडा करना फिर उसको पीना और सुबह सुबह पीना, खाली पेट, अनुश्वत होते कितने दिवस की सकते हैं? तीस दिवस ततक पीना, लगबत तीस दिवस एक मही में उसमें से समीत रास ठीक हो जागा मासिक पाड़ी के घित्ते वी रास है उसकी ये अचेली सबसे अच्छी आउचर हमारे घर में है या घर के नज़्दीक है, मुफस में है, फोकस में कमर में दर्गोता वो भी ठीक होगा लेकिन वही कमर का दर्ग जो मासिक पाड़ी के समय होता है बाकी समय ने, बाकी समय ठीक करने के ये चूना सामा करें अभी मैं भोज़त करता था, कोई दो-तीन ताई मेरे पास आई थी मासिक पाड़ी की तक्रिफ उनके लिए भी यह आउशक है फिर से बताता, आउशक बहुत महत्तु की है इसलिए आप इसको ध्यान से सुनिये आप सभी के काम की है ये अशोप के पांच या छे सोर ना इसकी चत्नी बनाना चत्नी बनाके एक गिलास पानी में गरम करना पानी इतना गरम करना कि आधा हो जाए ज़्यादा देर गरम करना फिर ठंडा करना उसको ठंडा करके पीए और जो भी उसमें पान है न वो चबा के खाये न उसको चांदना ने तीस दिन आपने किया एक महीने सकत उसके में बहुत सारा स्थिक हो जाए जिनको तीस दिन लेने पर भोड़ा स्थिक हुआ पुरा नहीं हुआ तो और तीस दिन लेना उसके बाद लेने का आशुट्टा नहीं पड़े नुसरा एक आउशदी है वो भी इसी काम में आता है मदद होता है मासित पाड़ी के दिलों में बहुत तकलीफ हो रही हो धर्दम हो रहा हो कमर में, पेट में, त्यूचिर हो रही हो तो उस समय एक साथकाली कौशक है यो बहुत मदद करती है, बहुत आराम देती है वो है गाय का तूप गाय का तूप एक चमच एक गिलास पानी गरम करके बालते हो पीना एक गिलास पानी खुब गरम करना उबालता हुआ जैसे चाई के लिए पानी गरम करते हैं इसना गरम करता फिर उसमें एक चमच तूप दालना जाय का फिर वो पानी पीना चाई की तरह से पीना चाहिक एसीपीते हैं सिपढ़ा करके ऐसीपीते हैं ताक्तालिक इससे बहुत आराम होता है और यह सतर 4-5 जवसी पीना जाफ्ती लिए जितना मासिपाढ़ी का समय है उसमें यह समय पीना चार जिवस पाँच जिवस जास्टी के लिए, सब के लिए, पेट के दर्द के लिए, कमर के दर्द के लिए, इस्तन में बहुत दर्द हो रहा है, छाती में दवाव कर रहा है, सिर में बहुत चक्कर आ रहे हैं, तोके दुख रहा है, मीज नहीं आ रही है, बेचे नहीं हो र तक तक ठीक रहे, कोई ज़्यादा त्रास नहां हो, उसके लिए आप चूना खाना, दही में डालके नहीं तो ताक में मिला, चूना कितना लेना, मैंने बोला थोड़ा सा चूना, एक ग्राम और सौ ग्राम दही या दही की ताक उसमें मिलाके सुगर दिना, तो सतर जीवल पर यां ताक को तक ठीक रहे